हेलो तो स्वागत है आप सबका teams4win में। बात करने वाले अपना जो legends league T20 का अपना भाई शाम का मैच रहने वाला है, किस किस के बीच में। एक तरफ है भीलवाड़ा किंग्स जो पहला मैच जीते उसके बाद के दोनों हार गए, और एक तरफ है यहाँ से सदर्न सुपरस्टार जो पहले दो हारे बट अभी पिछला मैच अपना जीत गए। मतलब हालत दोनों टीम की सेम है, तीन में से एक जीते और दो मैचेस हारे हुए हैं। अब आज के लिए क्या प्रेडिक्शन है क्या नहीं, आज कौन जीतेगा तो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को आखिर तक देखना और ताकि एक बेहतर आप टीम भी बना पाओ। और अभी क्या चल रहा है इन दोनों टीम्स के बीच में, मतलब क्या कुछ इनके प्लेयर चल रहे हैं और कौन से रखने हैं कौन से नहीं रखने, सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो आखिर तक वीडियो को देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो वो भी फटाफट से कर लो, और हाँ बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोस है बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। और साथ साथ एक और काम आप कर सकते हो जो कि बड़ा फ़ायदेमंद है, वो क्या है कि Telegram Channel का लिंक मैंने डाल दिया डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना, ठीक है, Telegram Channel को भी। और फर्स्ट कमेंट में भी है, अगर डिस्क्रिप्शन का लिंक से ना कर पाओ इनकेस तो कमेंट सेक्शन में भी डाला हुआ है। बाकी बात करते हैं देखो अपने मैच के सिक्स थर्टी इस मैच के लाइन जम्मू में खेला जा रहा है। अभी तक जम्मू में ना एक ही मैच हुआ है और वो मैच बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग नहीं रहा था, मात्र 124 का स्कोर बना था उस मैच में, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में 124 ही बना था और चेज़ करने वाली टीम ने नाइनटीन्थ ओवर में जाके चेज़ किया था, और चेज़ करने वाली टीम थी कौन सी, सदर्न सुपरस्टार्स की, ठीक है। अब एक और चीज़ जो निकल कर आई कि भाई यहाँ पर बैटिंग करनी इतनी आसान नहीं थी। अब उस मैच में ऐसे ही 124 नहीं बन गया था कि भाई बैटिंग ख़राब हुई थी तो 124 बना, फिर उस केस में तो होता कि चेज़ करना आसान हो जाता, चेज़ हो जाता आराम से, बट वो भी नहीं हुआ। तो जम्मू में भाई फ़िलहाल के लिए कुछ पिच है ऐसी, अभी तक तो फ्लैट थी बट अभी पिच कुछ ऐसी है कि रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। यहाँ पर बैटर्स अपना टाइम लेते हैं, ऑलमोस्ट हर बैटर यहाँ पर जो है 100 से भी कम के स्ट्राइक रेट के साथ में खेल कर गया था। तो ये थी कुछ पिच रिपोर्ट। तो आज के लिए भी आपको जो स्पिनर्स है वो अच्छा करते हुए दिख सकते हैं, तो स्पिनर्स पर ज़रूर ध्यान रखना। अब आते हैं ज़रा सीधा प्लेइंग इलेवन के ऊपर भीलवाड़ा किंग्स की तरफ से। तो किंग्स भाई पहले मैच में तो जीत गई थी, उसके बाद के दोनों मैच ये हार गए। अब देखो अगर इधर से बात करूँ मैं कुछ अपने प्लेयर्स की, कुछ मेन प्लेयर्स की, टीम में ज़्यादा कुछ तो अच्छा चल नहीं रहा है इनके में, देखिए ना कोई ऐसा कोई कंसिस्टेंट प्लेयर देखने को मिला जो पहले में भी चला, दूसरे में भी चला, तीसरे में भी कुछ ना कुछ पॉइंट्स देकर ही गया। तो ऐसा कोई भी प्लेयर इस टीम में अभी तक तो रहा नहीं है। राहुल शर्मा ने फिर भी ऐसा है कि एटलीस्ट तीनों ही मैच में एक एक विकेट तो निकाला है, वो वाला काम रहा है। बट ओवरऑल कोई भी ऐसा कोई बेहतरीन प्लेयर निकल कर नहीं आया। जैसे पहले मैच में इनके हीरो थे इरफान पठान और बॉलिंग से था अनुरीत सिंह, ठीक है। अब दूसरे मैच में यहाँ से क्या हुआ, दूसरे मैच में इनके कोई नहीं चला, <laughs> दूसरे मैच में पूरी कहानी बिगड़ गई। लैंडन सिमंस हालांकि रहा था इनका हीरो, 99 उसने बनाए थे। तीसरे मैच की बारी आई, तीसरे में तो कहते एकदम बेड़ा गर्क हो गया यहाँ से भीलवाड़ा किंग्स का। आ, किसी ने भी रन ज़्यादा बनाए नहीं। सबसे बड़ी दिक्कत इनकी रहेगी तिलकरत्ने दिलशान ने कुछ ज़्यादा खास नहीं किया, बट I don't think ज़्यादा देर तक तिलकरत्ने दिलशान शांत रहेगा। तो आज के लिए सोलोमन मायर या दिलशान किसी एक पर आप रिस्क ले सकते हो, जिस पर भी आप लेना चाहो। दोनों बैटर ठीक है, अब दिलशान पर मैं ज़्यादा लूँगा क्योंकि एज अ विकेट कीपर है ये और विकेट कीपिंग के पॉइंट्स आपको देकर ही जाता है, तो इस वजह से दिलशान अपने लिए स्मॉल लीग के लिए सही बनता है। सोलोमन मायर जीएल में ट्राई कर सकते हो, पहले मैच में सही रन बना कर गया था और बाकी दूसरा तीसरा मैच तो फ्लॉप ही देखने को मिला। सिमंस एक अच्छा ऑप्शन बनता है एक सीवीसी के लिए, हालांकि चला अब तक ये तीन में से एक ही मैच में, एक में नाइन्टी नाइन बनाए, एक में पहली बॉल पर आउट हो गया था और एक में थोड़े कमी बना कर गया था ग्यारह पर रन के आसपास। तो सिमंस पर फिर भी बट ऐसा है कि भरोसा दिखा सकते हो कि सिमंस ऐसा खिलाड़ी है जो भाई थोड़ा सा टिक कर खेलता है, ये उतना मारने को जाता नहीं है, ठीक है, जहां बॉल मिली वहीं मारना, नहीं तो भाई सिंगल डबल सिंगल डबल लेकर मैच को आखिर तक ले जाता है। तो वो चीज़ है सिमंस के पास में, तो इसीलिए एक थोड़ा सही ऑप्शन बनता है सीवीसी के लिए अगर आप बनाना चाहो तो। रॉबिन बिष्ट ने उतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया जो कि देखने में आ जाए कि भाई साठ सत्तर बना दिए एक मैच में, तीस चालीस बना दिए, बट अभी तक ऐसा देखने को मिला रॉबिन बिष्ट की तरफ से कि हर मैच में एटलीस्ट बीस पॉइंट्स तो देकर गया, ठीक है, बिष्ट की तरफ से वो चीज़ रही है। और बिल्कुल अगर रखना चाहो तो डिफरेंशियल पिक तो आपके पास में बैटर सेक्शन में देखो ऑप्शन रहने वाला है। बाकी ओवरऑल अगर आप देखोगे तो स्ट्राइक रेट कोई उतना बेहतरीन नहीं है और मैं मानता भी हूँ बिल्कुल बेहतरीन नहीं है ना अभी रहा है, बट बात वो है ना कि टिक कर भी एटलीस्ट अगर बीस तीस रन बनाकर जा रहा है अपने लिए तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे चार छक्के मारकर बनाए चाहे सिंगल डबल लेकर बनाए, तीस रन आने चाहिए वो कैसे ही आ जाए। तो वो फिलहाल बीस्ट की तरफ से। यूसुफ पठान अभी तक फ्लॉप होता हुआ दिखा है, बॉलिंग कर नहीं रहा है तो ऐसा प्रॉपर बैटर ही रहेगा। क्रिस बार्नवेल अभी के लिए सही चल रहा है, चाहे वह बंदा तीन ओवर में मार का है चौथे में विकेट मिल ही जाता है कैसे ना कैसे करके। सबसे मेरे को लगता है लकी बंदा ना पूरी टीम में क्रिस बार्नवेल है इधर से। आ, बाकी ठीक है, चौबीस विकेट वैसे इसके ओवरऑल अगर t20 देखोगे अट्ठासी मैच में एक हज़ार बयासी रन, एक सत्रह का स्ट्राइक रेट है, ले सकते हो, कोई ज़्यादा खराब ऑप्शन नहीं है आपके पास में। एक ये भी ऐसा रहा है जो थोड़ी कंसिस्टेंट, बहुत ज़्यादा पॉइंट्स नहीं बट थोड़े कंसिस्टेंटली पॉइंट्स आपको देकर ही गए, ठीक है, तीनों ही मैच में इसके पॉइंट्स आए हैं। आ, बाकी इरफान पठान यहाँ से मस्ट पिक बनता है, हालांकि ओवर कम ही कराएगा, ध्यान रखना, पूरे चार ओवर नहीं डालेगा, इवन तीन भी नहीं डालता हुआ दिखेगा, शायद एक दो ओवर ही कराए और बैटिंग से आपको पाँचवें छठे नंबर पर आता हुआ दिखेगा, तो वो एक चीज़ रहने वाली है। पाँचवें छठे के मैं बोलूँ छठे सातवें पर आता हुआ आपको दिखेगा, तो बस उस केस में थोड़ा सा सेफ बनता है लेने के लिए, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करे बट बॉलिंग पूरी नहीं कराएगा, तो कैप्टन ऑप्शन तो मेरे हिसाब से नहीं बनते यहाँ से इरफान पठान। और उसके बाद में यहाँ से जैसल कारिया है। अब पिछले मैच में एक बड़ा ही शॉकिंग सा डिसीजन ये रहा था कि जैसल कारिया से ना बॉलिंग नहीं कराई थी, जबकि जैसल कारिया ने उससे प्रीवियस मैच में क्या किया था कि बॉलिंग कराते हुए दो विकेट निकाले थे, बट उससे भी अगले मैच में क्या हुआ, इरफान पठान ने कारिया से बॉलिंग कराई नहीं, सिर्फ फील्डिंग कराई। एक तो इतनी ज़बरदस्त मेरे को फील्डिंग लगी कारिया की, हालांकि इसने कैच छोड़ दिए, बट ऐसा था कि भाई जिधर बॉल जा रही है कारिया खड़ा है, <laughs> ठीक है, लॉन्ग ऑन पर बॉल गई कारिया खड़ा है, फाइन लेग पर बॉल गई कारिया कैच ड्रॉप कर रहा है, <laughs> स्क्वायर बाउंड्रीज पर बॉल जा रही है तो भी भाई जैसल कारिया वहाँ फील्डिंग कर रहा है, बंदा हर जगह घूम रहा था उस दिन। बट ठीक है, एज अ फील्डर अभी तक मैंने जो देखा जैसल कारिया के हाथ में भाई अगर एक दो कैच अगर आती है तो वो आ जाती है, ठीक है, टीम में अगर दो कैच ही हुई है, दो ही बंदे कैच आउट हुए हैं, तो जैसल कारिया के हाथ में वो एक कैच तो मिलती है, तो एज अ फील्डिंग यूनिट आप कहीं ना कहीं ले सकते हो कारिया को।
और बॉलिंग कराने के भी चांस वैसे यहाँ पर बनने वाले, क्योंकि सामने एक तो लेफ्ट हैंडर भी है, दूसरी चीज़ स्पिन को यहाँ पर मदद है, तो I think कारिया को बॉलिंग करानी चाहिए और कहीं ना कहीं आपके लिए एज अ डिफरेंशियल पिक आज के लिए बन सकता है, तो पिक कर सकते हो जैसल कारिया को एज अ डिफरेंशियल प्लेयर। उसके बाद में यहाँ से इकबाल अब्दुल्ला है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, उतना कुछ किया तो नहीं है बट मे बी आज आपको जो स्पिनर है जिन्होंने अभी तक ज़्यादा कुछ खास नहीं किया क्योंकि फ्लैट पिच थी, वो शायद आपको जम्मू के जो जितने मैचेस हैं इसमें कुछ बहुत बढ़िया करते हुए दिख जाए। राहुल शर्मा के ऊपर मैं बिल्कुल आज भाई थोड़ा सा रहूँगा। आपने देखा होगा राहुल शर्मा अभी तक तो सही बॉलिंग करा रहा है, जैसा मैं हमेशा बोलता भी हूँ कि जिनको राहुल शर्मा का नहीं पता, ये बंदा आईपीएल में हैट्रिक भी ले चुका है, बॉलिंग अच्छी कराता था, इंडिया के लिए शायद ही खेला है, मेरे को लगता नहीं खेला, बट शायद अगर खेला भी है तो ज़्यादा मैचेस नहीं। तो राहुल शर्मा को रहने वाला है। बाकी हाँ पिक कर सकते हो, ठीक ठाक बॉलर है, फ्लाइट देता है भाई, आउट कर सकता है, एक वो चीज़ रहने वाली है। बाकी स्पिन कराएगा आज के लिए, स्पिन होती है कराएगा बिल्कुल। और एट लास्ट हमारे पास में अनुरीत सिंह, एक लास्ट ओवर के अलावा कुछ ज़्यादा खास नहीं किया था इसने पिछले मैच में। तो ये है देखो भीलवाड़ा किंग्स की तरफ से जो प्लेयर्स है, सारे एक एक करके धीरे धीरे सारे समझा दिए। अब ज़रा एक बार इनके अगर हम बेंच की बात करें तो इनके पास में पिनाल शाह है, टिम मोटेक है, खेलने के चांस कम है तो ज़रा जल्दी से देख लो इनको। शेन वॉटसन है, खेलता है तो मस्ट पिक है। विलियम पोर्टरफील्ड है, थोड़ा स्लो खेलता है बट ठीक है, आ, अगर आता है तो आई थिंक रन बना के जा सकता है। मे बी ये खिला भी लें यहाँ से किसकी जगह, सोलमन मायर की जगह पर। बाकी धमीका प्रसाद है, राइट आर्म पेस है, उन्नीस मैच में उन्नीस विकेट ओवरऑल है। प्रोस्पर उत्सया है, ऑफ ब्रेक बॉलर, उनचास मैच में उनचास विकेट है। रेयान साइड बॉटम, अभी तक जो मैं आपको बोला था रेयान साइड बॉटम का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज उनकी वो जो एज है वही है, क्योंकि उससे जो बॉलिंग है वो उतनी ज़्यादा कुछ इफेक्टिव दिख नहीं रही है, ठीक है, इस वजह से तो रेयान साइड बॉटम ने अभी तक कुछ ज़्यादा खास किया भी नहीं है, रन ही पड़े उल्टे। 67 मैच में वैसे 70 विकेट्स थे इनके, बॉलर अच्छा है बट वही है थोड़ा एज हो गई है। अब ऐसा नहीं है ना कि आप भाई एक तीस साल के बंदे से और एक पचास साल के बंदे से सेम बॉलिंग की उम्मीद कर सकते हो, अब बस वही चीज़ है, वही डिफरेंस आ रहा है इनके में। उसके बाद में आनंद राजन है, श्रीकांत वाघे और यहाँ से जसन मोहम्मद देखने को मिलता है। जसन मोहम्मद बैटर अच्छा है बट ये टेस्ट का अच्छा प्लेयर है, t20 का नहीं। और ये रहती है देखो भीलवाड़ा किंग्स की तरफ से जो इनके बेंच में खेलने के chances Shane Watson, William Porterfield, Dhammika Prasad और उसके बाद में प्रो, प्रोस्पर उत्सया के मेरे को लगते हैं कि हो सकता है, बट अगर टीम सेम प्लेइंग इलेवन खिलाती है तो साइड बॉटम आपको एज अ इम्पैक्ट प्लेयर यहाँ पर आता हुआ दिख सकता है। वहीं पर अगर हम सदन की बात करें, बट उससे पहले मैं ज़रा आपको ना भीलवाड़ा किंग्स के जो प्रीवियस तीन मैचेस हैं एक बार उस पर भी लेकर चलता हूँ कि भाई क्या इनकी क्या कहानी रही है। देखो पिछले जो तीन मैच रहे हैं, चौबीस नवंबर को जो मैच हुआ दो सौ ग्यारह बनाए मणिपुर ने, मणिपाल टाइगर्स ने, ये चीज़ नहीं कर पाए, एक सौ इक्कीस, एक सौ बाईस ही बना पाए थे बीस ओवर में। दिलशान के छब्बीस आए, पठान के सोलह आए, वो भी बीस बॉल में जाकर, ठीक है, बहुत बॉल लिस्ट थी। बारनवाल के देखो सोलह रन थे, दो विकेट थे और दो विकेट जो बारनवाल के आए ना वो लास्ट ओवर में आए थे। एंड राहुल शर्मा ने उस मैच में एक विकेट निकाला था, एक में इनकी कैच छोड़ दी थी।
और बाकी उसके बाद में 22 नवंबर को बिल्कुल ही अलग प्लेयर आपको देखने को मिलते हैं। बार्नवाल के अलावा और राहुल शर्मा के अलावा आपको कोई ऐसा खिलाड़ी नहीं दिखेगा जो तीनों मैचेस में कॉमन हो, ठीक है, सिर्फ यही दो थे। सिमंस ने देखो 99 बनाए, बेस्ट के 18, पिनाल शाह के 16 थे, एक ही मैच में इनको मौका मिला। और बार्नवाल ने एक विकेट निकाला। कारिया के देखो चार ओवर में 16 रन देकर दो विकेट थे और राहुल शर्मा ने इस मैच में चार ओवर में 25 रन देकर दो विकेट निकाले। तो वहीं एटीन ऑफ नवंबर वाले मैच में भाई सब चल गए थे यहाँ से। आ, बाकी आपको मैं क्या दिखा रहा था, रॉबिन बिष्ट इस मैच में तो चलो रॉबिन बिष्ट ने कुछ नहीं किया, बट इस मैच में अट्ठारह बनाए थे और इस मैच में यहाँ से तीस बनाए थे, तो उतना कुछ हाईलाइट होने वाला परफॉर्मेंस नहीं है, बट अगर देखा जाए तो भाई फैंटेसी पॉइंट ठीक दिए थे इन्होंने। आ, जैसे एटीन ऑफ नवंबर को सिमंस के ग्यारह थे, सत्तर बनाए थे मायर ने, और तीस बेस्ट के थे, सोलह पठान, इरफान पठान ने वो आ, क्या बोलते हैं नाइनटीन बॉल में सिक्सटी फाइव रन बनाकर टीम को जिता दिया था। बार्नवाल ने बाईस बनाए थे, चार विकेट यहाँ से अनुरीत के थे, एक कारिया का था, दो राहुल शर्मा, एक इरफान पठान। अब यहाँ पर जो कॉमन पिक्स निकल कर आते हैं, रॉबिन बिष्ट, उसके बाद में राहुल शर्मा, उसके बाद में बार्नवाल, उसके बाद में कारिया। ये चार प्लेयर्स भाई ऐसे हैं जिन्होंने ऑलमोस्ट चारों मैचेस में पॉइंट्स दिए और बड़े नाम जो फ्लॉप हुए हैं वो तिलकरत्ने दिलशान है, यूसुफ पठान है और यहाँ से लिंडन सिमंस तीन मैच में से सिर्फ एक में चला, दो में फ्लॉप हुआ है। तो ये कुछ प्लेयर्स अभी तक ऐसे हैं जो इनके प्लेइंग इलेवन में एंड इनके जो स्कोर में आपको देखने को मिल जाते हैं। वहीं आते हैं ज़रा सदन सदर्न सुपरस्टार की जो अपनी भाई प्लेइंग इलेवन यहाँ से रहती है, ठीक है। जब हम इनकी बात करते हैं तो इनकी टीम पहले दो मैचेस तो बड़े बुरे तरीके से हारी, बट ये जो पिछला मैच है ना, आ, ये मणिपाल टाइगर्स को पिछला मैच हरा कर आए, वो भी इसी ग्राउंड पर, तो इनको I think थोड़ा सा ज़्यादा अंदाज़ा रहेगा इस ग्राउंड पर खेलने का in comparison to Bhilwara Kings. तो जीतने के चांसेस मेरे को जो लगता है सदर्न सुपरस्टार्स के ज़्यादा हैं, वो वैसे ही लूजिंग स्ट्रीक पर चल रहे हैं, शायद वो लूजिंग स्ट्रीक और लंबी हो सकती है। एंड ये फाइनली भाई अपना पहला मैच जीते हैं तो आगे भी कंटिन्यू करना चाहेंगे। बाकी उपुल थरंगा ज़्यादा कुछ खास देखो थरंगा ने अभी तक किया नहीं, बस पिछले मैच में थोड़ा सही टच में दिखा था। और जब बात आती है ना थोड़ा संभल कर खेलने की, एक वो पिच बन जाती है भाई टेस्ट वाली पिच, स्पिन हो रही है बढ़िया से, रन बन नहीं रहे, तो वहाँ पर ना उपुल थरंगा रोस टेलर जैसे खिलाड़ी बड़े काम आते हैं। तो मैं मानता हूँ कि जम्मू में जब तक मैच है, इनके जितने भी मैचेस है सदर्न सुपरस्टार्स वालों के, उपुल थरंगा टेलर बिल्कुल यहाँ से इंपॉर्टेंट बनते हैं। जैसे राइडर का कुछ कह नहीं सकता, ये ठीक है प्लेयर बना भी सकता है रन, नहीं भी बना सकता, वो वाला काम रहेगा आज के लिए। बाकी ओवरऑल तो एक सौ सत्ताईस का स्ट्राइक रेट है। श्रीवत्स गोस्वामी भी सही खेल गया था, उन्नीस रन तकरीबन इसने बनाए थे। बाकी ओवरऑल तो एक सौ पंद्रह का स्ट्राइक है, थोड़ा स्लो ही खेलता है, थोड़ा संभल कर खेलता है, वो वाली चीज़ है। यहाँ पर जो हिट और मिस टाइप वाले बैटर हैं ना, वो मोस्टली आपको फ्लॉप होते हुए दिखेंगे, मोस्टली जो हिट और मिस टाइप वाले बैटर रहेंगे। और उसके बाद में यहाँ से चतुरंगा डी सिल्वा है, इनके स्पिन ने काम भी किया हुआ, बॉलिंग भी किया, बैटिंग से भी इन्होंने अभी तक ठीक पॉइंट्स दिए, तो बिल्कुल यहाँ से मस्ट पिक बनता है डी सिल्वा। उसके बाद में राजेश बिश्नोई ने ज़्यादा कुछ खास देखो किया नहीं है, तो स्मॉल लीग के लिए तो मैं मानता नहीं उतना कुछ बेहतर पिक है। जीएल टीम्स में आप ट्राई करके चल सकते हो, स्ट्राइक रेट अच्छा है, हिटिंग कर सकते हैं, बट वही है अभी तक तो तीन मैच में इन्होंने नहीं कुछ करके दिखाया, ना ही ज़्यादा रन्स है और ना ही किसी और चीज़ से इन्होंने ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया है। बाकी पवन नेगी है 104 मैच में 95, इन्होंने पिछले मैच में एक ओवर डाला, दो विकेट मिल गए इनको, एकदम गजब। बाकी बैटिंग से हाँ ठीक किया है अभी तक पवन नेगी ने, ऑलमोस्ट तीनों मैचेस जो हुए हैं उसमें 10 15 20 रन के आसपास पवन नेगी ने यहाँ से बनाए हैं। तो एज एन ऑलराउंडर आप कहीं ना कहीं पवन नेगी को प्रेफर कर सकते हो। बस मेरे को क्या दिक्कत है इनकी बॉलिंग के ऊपर, कप्तान इनको बॉलिंग पहले मैच में इन्होंने रन खाए, दूसरे में रन खाए, तीसरे में इनको बॉलिंग मिली नहीं, एक ओवर की मिली थी उसमें इन्होंने दो विकेट निकाल लिए थे। और उसके बाद में यहाँ से अशोक डिंडा है, अभी तक डिसेंट रही है बॉलिंग अशोक डिंडा की। ओवरऑल टी ट्वेंटी में इनका अच्छा एवरेज है। योहान बोथा आए, विकेट निकाले, बिल्कुल जैसा पिछले मैच में आपको मैंने बोला भी था जब मैंने सदन का मैच कवर किया था। योहान बोथा आज भी खेलेगा, आज भी दिक्कतें क्रिएट करेगा सामने वाली टीम के लिए। उसके बाद में यहाँ से हामिद हसन है, पहला मैच स्टार, बाकी के दोनों मैच एकदम आ, कुछ भी नहीं किया। <laughs> उसके बाद में एट लास्ट आपको यहाँ से देखने को मिलते हैं। सुरंगा लकमल, बॉलिंग अच्छी रही है लकमल की, विकेट चाहे उतने ज़्यादा ना मिले बट बॉलिंग ओवरऑल बढ़िया है। अब अगर इनके देखो बेंच की बात करें तो भाई बेंच में से इनके ना वैसे क्या बोलते हैं इंपैक्ट प्लेयर में से आपको अब्दुल रजाक आता हुआ दिखेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो यहाँ से क्या होगा ना, अगर टीम पहले बॉलिंग करती है तो फिर बैटिंग करने के टाइम पे इंपैक्ट प्लेयर आएगा जैसी राइडर। अगर टीम पहले बैटिंग करती है और फिर जब बॉलिंग करने का इनका वक्त आएगा तो उस टाइम पर आपको इंपैक्ट प्लेयर आता हुआ दिखेगा अब्दुल रजाक यहाँ से, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। बाकी कैमरन वाइट, एरन फिंच अभी तक खेल नहीं रहे, रीज़न कुछ पता नहीं है, मे बी शायद ना हो भाई खेलने का मन इनका, बस कोड में आ गए, बट अगर खेलते हैं तो ऑब्वियसली सी वी सी पिक बनेंगे। विपुल शर्मा खिलाया तो था बट ज़्यादा कुछ खास किया नहीं। उसके बाद में परवेज़ महरूफ है, मखारती है, रमीज़ खान है, चौदह मैच है वन नाइनटी नाइन, एक सौ उन्नीस का स्ट्राइक रेट है इनका। दिलशान मुनावीरा को पहले दो तीन मैचेस खिलाए हैं इन्होंने, दो मैचेस खिलाए ऑलमोस्ट, और फिर बाहर बैठा दिया गया इनको भाई अभी तीसरे मैच में। अगर खेलता है तो इंपॉर्टेंट बनता है, नहीं खेलता तो भाई छोड़ ही सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है फिर उस चीज़ में तो। उसके बाद में तन्मय श्रीवास्तव, अमित वर्मा, मानिंदर बिस्ला है, मिडल ऑर्डर में बैटिंग उतना कुछ खास नहीं, ओपन आए तो कुछ बात बने। और उसके बाद में अपीला अपोंसो और आपको पंकज राव यहाँ से देखने को मिलते हैं। अब यहाँ स्पिन को तो आई थिंक मौका मिल सकता है, बट पेसर्स को तो मेरे को कम ही लगता है कि भाई यहाँ से कोई भी आपको टीम में आता हुआ दिखेगा। अगर इनके मैचेस की बात करें, बट उससे पहले चलो मैं आपको दोनों ही टीम्स के ना ज़रा ओवर बता देता हूँ भाई कौन कौन कराता है। देखो जो हमारी दूसरी टीम है भीलवाड़ा की, उनकी तरफ से अनुरीत सिंह है जो शुरुआत में डालता है, साइड बॉटम है जो नई बॉल के साथ में डालता है, और बाकी के फिर तो बारनवाला जाता है, अब्दुल्ला है, राहुल शर्मा, इरफान पठान है। कुल मिलाकर इधर से ना पांच बॉलर्स बॉलिंग करते हैं। इरफान पठान का भरोसा मत रखना, पठान ना <laughs> लास्ट में आता है। दो मैच में मैंने दोनों बार पठान को बढ़िया से रन खाते हुए देखा है यहाँ से। बाकी अगर इनकी बॉलिंग की जाए तो भाई प्रॉपर पांच बॉलर ही पर ध्यान रखना, एक अनुरीत सिंह, एक बारनवाल, एक अब्दुल्ला, एक राहुल शर्मा, और साइड बॉटम खेलता है या कोई और खेलता है तो वो हो जाएगा यहाँ से। अगर इस टीम की बात करें, इनके पास में बॉलिंग ऑप्शंस बहुत ज़्यादा जो है ट्राई भी करते रहते हैं, जैसे लकमल और डिंडा नई बॉल के साथ में डालते हैं। उसके बाद में फिर अब्दुल रज्जाक है, चतुरंगा डी सिल्वा है, हामिद हसन है, योहान बोथा है, पवन नेगी के साथ में तो फिर एक ही ओवर है। ओवरऑल तो ये छः बॉलर, ठीक है, और सातवां बॉलर हमारे पास में नेगी।
अब अगर इनमें से हामिद हसन या बोथा या फिर डिंडा वगैरह अगर नहीं खेलेंगे तो उस केस में हो सकता है आपको पवन नेगी भाई यहाँ से एक ओवर से ज़्यादा कराता हुआ दिख जाएगा। बाकी नई बॉल के साथ में तो लकमल और डिंडा आते हैं, इधर से अनुरीत सिंह और साइड बॉटम नई बॉल के साथ में डालते हैं, बाकी पावर प्ले में ही अब्दुल रजाक का ओवर भी आ सकता है। अब आती है बारी भाई यहाँ से नेक्स्ट निकल कर अपने जो SSS के प्लेयर रहेंगे, बाकी दो किधर गए आ गए। बाकी देखो इधर से अगर हम इनकी बात करें रिसेंट मैच की तो मणिपाल ने 124 बनाए थे और यहाँ से जो सदर्न सुपरस्टार से 125 इन्होंने बना दिए पाँच विकेट खोकर। जैसी राइडर के देखो 30 थे वो भी इकतीस बॉल में, थरंगा ने 30 बनाए 38 बॉल में, गोस्वामी ने 19 बनाए थे 16 बॉल में not out, Rajesh Bishnoi इस मैच में 11 पर आउट हो गया। अभी देखो मैंने सारे प्लेयर्स के रन्स लिखे हैं ताकि जो रिसेंट फॉर्म में अभी प्लेइंग इलेवन के टाइम पर नहीं लिखे हैं उसके भाई यहाँ से कोई भी एज सच कमी ना दिखे, ठीक है। अगर किसी प्लेयर ने 10 रन भी बनाए तो मैंने वो लिखे हैं, बट हाँ अगर ऐसा हुआ है कि भाई सिंगल डिजिट पर आउट हो गया तो वो नहीं लिखा है देखो, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। बाकी बिश्नोई है ग्यारह, पवन नेगी देखो यहाँ बनाए हैं इसने पच्चीस, ध्यान रखना ऑलमोस्ट हर मैच में। आ, बाकी विकेट्स की बात करें तो दो विकेट नेगी, दो बोथा, एक सिल्वा, एक दो रजाक के थे और एक विकेट यहाँ से डिंडा का था। पच्चीस नवंबर को क्या हुआ, सदर्न सुपरस्टार्स ने वन सिक्सटी थ्री बनाए, इंडियन कैपिटल्स ने भाई बड़ी ईजिली टारगेट चेज कर दिया था उस मैच में। थरंगा के आए थे उन्नीस, गोस्वामी के चौबीस, रोस टेलर के आए थे चौबीस, चतुरंगा डी सिल्वा वापस से परफॉर्म किया भाई छप्पन रन बनाए थे, पवन नेगी के बारह थे, एक एक विकेट लकमल और यहाँ से नेगी का देखने को मिला था। उसके बाद में बात करें तो इक्कीस नवंबर को मैच हुआ था जिसमें कि जो अर्बनाइजर्स हैं उन्होंने 156 बनाए, सदर्न 143 पर ऑल आउट हो गई। मुनावीरा के उस मैच में 34 थे, गोस्वामी के 18, टेलर के 12, बिस्ला ने बनाए थे मिडल ऑर्डर में आते हुए 18 रन और बिश्नोई देखो वापस से फ्लॉप हुआ 11 और इस मैच में तो बिश्नोई का ऐसा था कि सिंगल डिजिट पर आउट हो गया था। उसके अलावा पवन नेगी देखो 10 रन और साथ में यहाँ से एक विकेट, ऑलमोस्ट पवन नेगी हर तीन मैच में, तीनों मैचेस में 12 रन एक विकेट और यहाँ पर क्या है 25 रन दो विकेट और यहाँ पर आप देखोगे तो 10 रन एक विकेट, तो ऑलमोस्ट हर मैच में नेगी के विकेट्स तो। और साथ में फैंटेसी पॉइंट्स का बात करूँ, अब्दुल रजाक इस मैच में अच्छा गया था, दो विकेट निकाले, लकमल के दो विकेट थे, हामिद हसन ने इस मैच में चार विकेट निकाले और बाकी के दोनों मैच अब तक ये विकेटलेस हैं और मुना मुनावीरा का भी इस मैच में एक विकेट देखने को मिला था। तो ये रहते भाई अपने जो आज के लिए हमारे मैचेस थे, ये तीनों ही जो मैचेस है और उनके क्या कुछ प्लेयर्स आपको देखने को मिले। कुल मिलाकर जो कॉमन प्लेयर्स हैं ना यहाँ से जो निकल कर आते हैं, जो डिसेंट आपको थोड़े बहुत पॉइंट्स तो एटलीस्ट देकर जाते हैं, उस केस में पहला नाम आता है पवन नेगी का, दूसरा आता है अब्दुल रजाक का, तीसरा यहाँ से आता है सुरंगा लकमल ने भी देखो ठीक ही किया है, एक विकेट इसमें, दो इसमें है और इस वाले में विकेटलेस गया था सुरंगा लकमल। बाकी और उसके अलावा गोस्वामी है जिन भाई पंद्रह बीस रन बनाए हैं, ज़्यादा बड़ी इनिंग नहीं खेली बट पंद्रह बीस तो बनाकर गया ही है। उसके बाद में आ जाते हैं अपनी टीम के ऊपर, दिलशान और उपुल थरंगा मैंने दोनों को ही अपनी टीम में रखा है। बाकी बैटर सेक्शन की बात करें, बार्नवेल क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहा है, उसके बाद में रोस टेलर है, सिमंस को एज अ सीवीसी किया है और बाकी इरफान पठान, पवन नेगी, चतुरंगा डी सिल्वा, then यहाँ से राहुल शर्मा, सुरंगा लकमल और मैं गया हूँ अब्दुल रजाक के साथ में। लकमल की जगह पर आप इजीली अगर किसी और के साथ में जाना चाहो तो भाई अशोक डिंडा आपके पास में एक अच्छा ऑप्शन यहाँ से बन जाता है, जा सकते हो।
ये हो जाती है टीम। कैप्टन किया है सिमंस को, वाइस कैप्टन में गया यहाँ से डी सिल्वा के साथ में। बैटिंग प्लस बॉलिंग भाई दोनों करेगा इस वजह से, और पूरी और सही करेगा, ठीक है, इस वजह से एज अ वाइस कैप्टन है। तो ये हो जाती है टीम और सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है फटाफट से कर लो। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।